तो आज है 1 नवंबर 2021, रमा एकादशी है। तो हर महीने दो एकादशी आती है, एक कृष्ण पक्ष एक शुक्ल पक्ष की। तो एकादशी के दिन हमें क्या खाना चाहिए और क्या नहीं खाना चाहिए, तो सबसे पहली बात तो मैं आपको बता देना चाहती हूँ कि एकादशी के दिन जहाँ तक हो सके स्वयं किसी अन्न का दिया हुआ अन्न कदापि ग्रहण न करें। किसी कारणवश निराहार रहकर व्रत करना संभव न हो तो एक बार भोजन कर सकते हैं और इस दिन दूध या जल का सेवन भी कर सकते हैं। अब हम मैं आपको बताती हूँ कि एकादशी के व्रत में आप खाने में क्या-क्या शामिल कर सकते हैं। शकरकंदी, कुट्टू, आलू, साबूदाना, नारियल, काली मिर्च, सेंधा नमक, दूध, बादाम, अदरक, चीनी आदि पदार्थ खाने में शामिल कर सकते हैं। एकादशी का उपवास रखने वालों को दशमी के दिन मांस, लहसुन, प्याज और मसूर की दाल आदि निषेध वस्तुओं का सेवन नहीं करना चाहिए। एकादशी के दिन प्रातः लकड़ी का दातुन न करें। इस दिन वृक्ष से पत्ता तोड़ना वर्जित है, अतः स्वयं गिरा हुआ पत्ता लेकर सेवन करें। नींबू, जामुन, आम के पत्ते लेकर चबा लें और अंगूठी से उंगली से कंठ साफ कर लें। अब ग्यारस के दिन सब्जियों में गाजर, शलजम, गोभी, पालक नहीं खाना चाहिए। मीठा पान नहीं खाना चाहिए, विष्णु जी को चढ़ाया जाता है। केला, आम, अंगूर और बादाम, पिस्ता का सब्जियों की बात करते हैं तो एकादशी तिथि पर जो बैंगन, सेमफली नहीं खानी चाहिए। सात्विक भोजन करना चाहिए। मांस मदिरा का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना चाहिए। प्रत्येक वस्तु प्रभु को भोग लगाकर ही तुलसी दल छोड़कर ग्रहण करना चाहिए। तो ये जानकारी अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, बेल आइकन बटन दबा दीजिए। तो मिलती हूँ नेक्स्ट वीडियो में। हरे कृष्णा।